नमस्कार आप जोएरे आचो स्पार्क टुरे न्यूस हूंचो आपनी साथे मांसी रुईत नमस्कार आप जोएरे आपनी साथे मांसी रुईत सारवार दर्मियान मोध थायू हतो आँ मुद्दो आदिवासी सम्माजना लोको मा आकरोष्ण माहल जोव मड़े छे जयनति भाई परिवार ना सब्योए पन जया सुधी अमारी मांगनी पूर्ण न थाई त्या सुधी अमे लाश्णों कपजो लईशू नहीं एवी जीद प पकड़ी हती आदिवासी समाजना सुमन भै पटल प्रभू टोक्या सहित अग्रणियों पूलिश प्रसासन अने कलेक्टर ने रजवात करी जैनति भाई ना परिवार ने योग्ये वर्तर मड़े नेमनों पूत्रा सरकारी नोक्री आपफाम मावे अने आ घटना मां जयाद परिवार ना पूर्ण ना पूर्ण पूर्ण न करवा मावे तो बहुत आदिवासी के लिए खराबादसा है उसमें हमलोग सभी कांसीलर हमारे राकरबाई और सभी लोग आदिवासी में में नेता घए थे 8-10 मुद्दा पर बात हुआ है कि मुवावजा कितना मिलेगा उनको घर कहां बनाएंगे पैंसन कब मिलेगा नोकरी कब मिलेगी यह सब बात हुआ है और हम लोग ने यह भी बताया है कि ऐसा कभी तोड़ने जाते हैं तो चुने वह लोगों को विश्रास में लिगे बाद में अगर ले जाएंगे तो हमारा दीत प्रिवाज रहते हैं वीधी रहती है तो बारा से फंद्रा दिन तक वहाँ रहने दिया जए यह भी बात हुआ है और उन्होंने बुला है कि एक dos घंटे में हम लिखित में आप लोगों को दे देते हैं तो हमने बोला है कि चलो लिखित में देते हैं तो बहुत अच्छी बात है मगर हमारी एक मांग सब की ये भी थी कि जो वहाँ अधिकारी गए है उनके उपर भी एक्षन होना चाहिए उन्होंने जान बूझ के किसी को बिना बताए जल्बी में सब तोड़ दिया और उनका उन असले और आगे भी हम लोग पूरा अधिवासी समाज मिलके ये लड़ाई जारी लड़ाई जो वहाँ अधिकारी के से उनके खिलाब लड़ाई जारी रखेंगे अज हमने क्लेक्टर से मुलागात की और जो भी हमने मांग से रखी करने आने तो पूरा चरने के लिए हमको दिया गए और जो भी मांगे लिखके देने के लिए बोला है हमको एक दो गंटे के बाद मिलेगा लिखके जैसे के इनका जो घर टूटा है इनका मौजा परिवार का जो भी परिवार बेगर हुए उनको नोकरी दिलाने का भी दिलासा दिया है और जो पनेया पे जो इनके अभी रख करने के लिए बोला गया है उनको रिश्वास में दिया गया है तो अभी विश्वास दिला है अभी देखते हैं अभी क्या होगा है तो गंटे के बादे लिकित में देने वाले हैं अभी वादे अन्याद अङया है